बाहर निकलना क्या होता है यह 21 दिनों के लिए भूल जाएए गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वकून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बज़े से पूरे देश में ध्यान से सुनिए पूरे देश में आज रात बारा बज़े से संपूर देश में संपूर लॉकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासित प्रदेश को, हर जिले, हर गाउ, हर कस्पे, हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जड़ा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप निरनायक लड़ाई के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे करकार की हर स्थानी निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है और इसलिए मेरी आप से प्रारतना है और मैं हाद जोड़ के प्रारतना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी हैं वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सबस्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी तब मैंने आप से कहा था कि मैं आप से कुछ सबस्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पवून है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 सांग पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमयासर के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तोर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे कि अवारे